गुड मॉर्निंग दोस्तों। SBI Securities के मॉर्निंग पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के पॉडकास्ट में हम बात करेंगे कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में हम क्या उम्मीद कर सकते हैं और साथ ही साथ ऐसे कौन से सेक्टर्स हैं जिस पे आपको फोकस करना चाहिए। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं ग्लोबल मार्केट्स के बारे में दोस्तों। बुधवार को तीन मुख्य यूएस स्टॉक इंडाइसेस ने नेगेटिव नोट पर एंड किया। नैस्डैक जो है 1.1 परसेंट गिरा, S and P five hundred zero point eight percent नीचे आया और डाउ जो है 0.6 परसेंट गिरा। दोस्तों एस एन पी 500 के लिए 5190 और 5170 का जोन तुरंत सपोर्ट का काम करेगा। अगर 5170 के नीचे कोई टिकाऊ मूव होता है तो एक तेज़ गिरावट 5100 के लेवल तक आ सकती है, जिसके बाद 5060 के लेवल तक भी जा सकती है शॉर्ट टर्म में। आइए दोस्तों बात करते हैं ब्रेंट ऑयल के बारे में। ब्रेंट ऑयल फ़िलहाल 76 डॉलर पर बैरल के आसपास ट्रेड कर रहा है और बुधवार के ट्रेडिंग सेशन में तीन परसेंट से ज़्यादा की पुल बैक देखी गई थी। हालांकि ब्रेंट ऑयल को आ, का मेजर ट्रेंड बेरिश है क्योंकि ये अपने शॉर्ट और लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेजेस के नीचे ट्रेड कर रहा है। दोस्तों बात करते हैं यूएस डॉलर इंडेक्स के बारे में। यूएस डॉलर इंडेक्स लगातार दूसरे दिन पॉजिटिव नोट पर एंड हुआ, हालांकि मेजर ट्रेंड बेरिश ही है। आगे चलकर अगर 102.8 के लेवल के नीचे कोई टिकाऊ मूव होती है तो दक्षिण दिशा की जर्नी फिर से शुरू हो सकती है। दोस्तों हमने बात की ग्लोबल मार्केट्स की, ब्रेंट ऑयल की, यूएस डॉलर इंडेक्स की। आइए दोस्तों अब बात करते हैं निफ्टी की। बुधवार को बेंचमार्क इंडेक्स निफ्टी लगभग 300 पॉइंट्स के अपसाइड गैप के साथ खुला, जो फेवरेबल ग्लोबल क्यूज़ की वजह से था, लेकिन उसके बाद कंसोलिडेशन पीरियड में चला गया और 153 पॉइंट्स के नैरो रेंज में ट्रेड किया। ये twenty four thousand three hundred level पर 1.27 परसेंट के गेन के साथ एंड हुआ और एक small body bullish candle with minor lower shadow बनाया। सबसे खास बात दोस्तों यह है कि डेली आरएसआई ने 40 मार्क के आसपास सपोर्ट लिया और उसके बाद एक शार्प रिबाउंड देखा गया था, जो आरएसआई रेंज शिफ्ट रूल्स के मुताबिक बुलिश साइन है। पिछली बार जब आरएसआई ने 40 लेवल के पास सपोर्ट लिया था तो बजट डे के बाद एक सिग्निफिकेंट अपसाइड रैली देखी गई थी। लेवल्स की अगर बात करें दोस्तों तो 20 डे ईएमए जोन 24,370 और 24,400 इंडेक्स के लिए एक क्रूशियल हर्डल बनेगा, जबकि 50 डे ईएमए जोन 24,000 और 23,950 सपोर्ट का काम करेगा। हम एक वी शेप्ड रिकवरी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, इसलिए लॉन्ग टर्म बाइंग के लिए स्टैगर्ड अप्रोच अपनाएं। पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से इंडेक्स हायर लेवल जोन से सेलिंग प्रेशर फेस कर रहा है। सिर्फ 24,400 के ऊपर एक टिकाऊ मूव होने पर शार्प शॉर्ट कवरिंग रैली 24,650 के लेवल तक जा सकती है शॉर्ट टर्म में। दोस्तों नीचे की तरफ देखें तो 23,950 के सपोर्ट जोन के नीचे इंडेक्स 23,750 और 23,700 लेवल तक सेलिंग प्रेशर फेस कर सकता है।
दोस्तों, निफ्टी इंडेक्स में से 17 स्टॉक्स ने लॉन्ग बिल्टअप देखा 28 स्टॉक्स ने शॉर्ट कवरिंग रैली देखी, सिर्फ तीन स्टॉक्स ने शॉर्ट बिल्टअप देखा और दो स्टॉक्स ने लॉन्ग अनवाइंडिंग देखी। दोस्तों, हमने बात की निफ्टी के बारे में। अब आइए दोस्तों बात करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में। वीकली एक्सपायरी के दिन banking benchmark index bank Nifty भी गैप अप ओपनिंग के बाद 500 पॉइंट्स के नैरो रेंज में ट्रेड किया। ये सेशन 50,100 मार्क के ऊपर 0.75 परसेंट के गेन के साथ एंड हुआ। डेली स्केल पर इसने एक इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया। शॉर्ट टर्म ट्रेंड बेरिश है क्योंकि ये अपने 20 और 50 डे ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है। दोस्तों, इसके लेवल्स के अगर बात करें तो 50,400 और 50,500 का जोन इंडेक्स के लिए एक इमीडिएट हर्डल बनेगा। अगर 50,500 के ऊपर टिकाऊ मूव होता है तो sharp short covering rally 50,900 के लेवल तक जा सकती है, जिसके बाद 51,300 लेवल शॉर्ट टर्म में आ जाएगा। नीचे की तरफ बात करें तो दोस्तों 49,600 और 49,650 का लेवल एक सपोर्ट जोन के लेवल में शिफ्ट हो गया है। अगर 49,600 के नीचे अगर कोई टिकाऊ मूव होती है तो सेलिंग प्रेशर 49,200 और 49,100 लेवल तक जारी रह सकती है। दोस्तों, अब बात करते हैं इंडिया विक्स के बारे में। इंडिया विक्स नेगेटिव नोट पर एंड हुआ था। ये 16.17 लेवल पर 13.73 परसेंट के लॉस के साथ एंड हुआ। ये ओवरऑल मार्केट वोलेटिलिटी में सिग्निफिकेंट रिडक्शन दिखाता है। वीआईएक्स अपने सपोर्ट जोन 15 और 15.5 के पास फिर से अप्रोच कर रहा है और देखना पड़ेगा कि ये क्या ये यहाँ से बाउंस करता है, जो हायर लेवल्स पर शॉर्ट टर्म डाउन ट्रेंड में सेलिंग प्रेशर ला सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुछ ऐसे सेक्टर्स की जिस पे आपको फोकस करना चाहिए। बुधवार को निफ्टी फार्मा ने fresh all time high mark किया, जबकि Nifty health care consolidation breakout के कागर पर है। इसलिए हम मानते हैं कि ये इंडाइसेस अगले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में फ्रंटलाइन इंडाइसेस को आउट परफॉर्म कर सकते हैं। कल निफ्टी मिड कैप हंड्रेड और निफ्टी स्मॉल कैप हंड्रेड ने फ्रंटलाइन इंडाइसेस को आउट परफॉर्म किया। हालांकि हम इन सेगमेंट्स में कॉशियस स्टैंड अपनाने की सलाह देते हैं क्योंकि शॉर्ट टर्म ट्रेंड बेरिश है। आइए दोस्तों, अब देख लेते हैं F I D I data. F I S ने 3,314.76 करोड़ की बिकवाली की, जबकि डी I S ने 3,801.21 करोड़ की खरीदारी की। एफ I S का लॉन्ग शॉर्ट रेशियो दोस्तों इंडेक्स फ्यूचर्स के लिए 55.96 पर है, क्योंकि नेट बेसिस पर उन्होंने 14,738 इंडेक्स फ्यूचर्स बेचे हैं। स्टॉक फ्यूचर्स फ्रंट पर एफ I S ने 28,062 कॉन्ट्रैक्ट्स की खरीदारी की, जबकि ऑप्शंस फ्रंट पर एफ I S ने one lakh twenty thousand four ninety eight call contracts और two lakh seventy seven thousand seven hundred and four put option contracts खरीदे थे।
दोस्तों, आज के पॉडकास्ट में इतना ही। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.